वरम वनम व्याग्र जेंदर से वुतिमी दुरमालायम पत्रफ्लाम जभोजरम तरश्रेनम सैया सतजीन वलकलम नवंधु मध्धे धनही नजीवनम बनाई मनस्य सियं और बाग आदी ही सगजान उसे युक्तुबन में निवास करें किसी पेड़ पर अपना घर बना ले वक्ष के पत्ते और फरका कर तता पानी पीकर बुजारा कर ले तिनकों के सया पर सोले फटे पुराने वक्षों के छाल के कपड़े पहलने परंतो अपने भाई बंदू में धन से रही तरशाद दरी द्रबन कर जीवन नहीं विताए इस सलोक से ये बात बली प्रकार पुस्ते एक निर्धनता एक प्रकार का अभी साफ है चारक के का मानना है कि विक्तियन ने सभी प्रकार के कर्ष्ट सेन कर सकता है परंतो अपने सगे संभन धियू में निर्धनता की कान अपमान सेन नहीं कर सकता विप्रो व्रक्षत से मूलम चे संध्या वेदा साखा धर्म कर्मनी पत्रम तस्मान मूलं यतनतो रख्षनिये छिने मूले नेवा साखान पत्रम ब्रामन एक वर्ख्ष के सवान है और संद्यार था प्रभू के उपासना और अराधना उस ब्रामन रूप्ष की जड़ है वेद उस वर्ख्षी साखा है धर्मकरम उसके पत्ते है इसलिए यतर पूरू को उस दर्की रक्षा करने चाहिए क्योंकि जर्के नस्थ हो जाने पर ने साखाएं रहेगी और ने पत्ते ब्रामन एक वरस्थ के समान है प्राते और साइं दो कालू के बीच में जो समय परता है उसे संधी विला कहते हैं उस समय ब्रामन प्रव्वी पूजाव अपाफना करता है ये पूजाव अपाफना ब्रामन रुपी वरक्ष फलने पूनने की जर्य है अत्वा आधार वेद गहाग्यान उस वरक्ष के साखाएं है उसके धर्मा नखूल अच्छे कारे उसके पत्ते के समान है इसलिए यतना पूरो उस व्रक्ष के मूल की रक्षा करने चाहिए मूल की रक्षा से व्रक्ष फलता फूलता है यदि जड़ी नस्थ हो जाती है तो व्रक्ष भी नस्थ हो जाता है माता चै कमला देवी, पिता देवी, जनारदंग बांदवा इसको भक्ता से स्वेदे सिफोना त्रेम कमला देवी अथा लक्षुनी जिसकी माता है उसर व्यापक परमेश्वर जिसके पिता है प्रभू के भक्त इसके भाई बंदु है ऐसे पुर्ष के लिए तीन लोग अपने देश के समान है यक रक्सा वरूदा नाना वरना विखगमा प्रवाते दसासू दिख्सू तत्रका परिवेदना रातरी के समय नेक रंग रूप वाले पक्सी एक पुर्ष पर आकर बैरते हैं प्राते काल वे समय वे सबी दसू दिसाउं वर्थार विबिन दिसाउं में उर्दाते हैं इस बात में सोक करने की आविशता नहीं है इस संसार उपी परवार में एक दूद बांदव और इस्तिदार उसी तरह आकर मिलते हैं जिस प्रकार साइंकाल होते हैं नेक तरह के फक्सी बसेरा लेने के लिए एक वेड़ पराबेड़ते हैं और समयाने पर था सूरे उदय होने पर वेविविन दसाओं में चल देते हैं इस प्रकार एक परवार में खटा हुए बंदू बादू भी समयान पर बुछर जाते हैं इसलिए उनके संबन में भी सोक करना उचित नहीं है बुद्धी यस्ते बलम तस्ते निवरदे सुकतो बलम वरोसी है मदोनमत मुससे के इनने पातिते जिसके पास बुद्धी अर्थाज ज्याने उसके पास बल भी होता है बुद्धी ही निविक्ती के पास बल कहा है जंगल में अपनी सक्ति की मद में मस्त सियं को एक खरगोष ने मार डला इस कता में सभी प्रिचत हैं भावार्त ये है कि छोटे से खरगोष ने अपने बुद्धी की बल्से बल्वान सियं को भी मोत के घात उतार दिया बुद्धि मान विक्ति ही बल्का सही उक्योप कर सकता है का चिंता मम जीवने यदी विर्सम भ्रम होगी ते नोचे दिवक जीवनाय जने नस्तम कथम निर्वयतेम इतापोले मुहबर्दम लक्ष में पते के वलम तदामन सेवनम संततकालो मयानी ते यदी भगवाल विष्णू को सारे संसार का पालपोसन करने वाला कहा गया है तो मुझे इस जीवन में किसी बात की चिंता करने की आविशता नहीं यदि भगवाल उसनों नहीं होते तो गरम में इस्ति बालक के जीवन के लिए माता कि इसनों मुदूद कहां से आता बार बार इस तरह का विचार करके तीनी लोगों के स्वामी मैं आपके चरनकम्नू में सेवा करते हुए अपना जीवन में उतीत करता हूँ भाव ये कि जे संसार के उस पर मेर्सन ने बनाया वही सब का भन पोस्न करता है ऐसे इस्तिते में मनूस्य को किसी बात की चिंता नहीं करनी चाहिए क्योंकि जो बालक गरम में है उसके पालन पोस्न के लिए माता कि इसनों मुदूद पहले ही उत्मन हो जाता है आप इस अंसार के पोस्न करने वाले हैं मैं आपकी सेवा में अपना समय बिताता हूँ अर्थाद मनूस्य को त्याक की भावना से अपना करम करते हुए अपना जीवन बिताना चाहिए करम के अनुरूप की प्रभूश का फल देते हैं ग्रावान अस्रम विष्पन बुद्धिस्तापी बासांतर लोग को हम यह था सुना मतिस्तते स्रमांगन महादरवुंची संस्क्रत के अतिरेत मैं दूसरी बासा हूँ का भी लोगी हूँ जिस तरे श्रूप में विद्वान देवतां को अम्रत की प्राप्तिके और रूप का पान करने की इच्छा रहती है तानक के करते हैं संस्क्रत वासा से मुझे विशेश प्रेम है उसमें मेरी विशेश बुद्धी है इसके बावजूर मैं दूसरी वासाइं विशेखना चाहता हूँ उनका भी में लोगी हूँ जिस प्रकार स्रूप के देवता अफ्ष्व करने की इच्छा रखते हैं सबस्क्राइब दोस्तों